बिना टमाटों से बनने वाली आज हम देखेंगे चार तरह की सब्जिया तो सबसे पहले हम बनाने वाले है पालक तो पालक को हमें अच्छे से धोकर ले लिया है और अच्छे से कट कर लिया है अब हमें इसमें मिलाना है थोड़ा सा नमक और नमक मिलाकर इसे हम कुछ देली क तोड़ा साहरा धनिया और थोड़ा सा अध्रक कट कर लिया है और एक चमज जिरा डालकर देखे इस तरह से दर जरा से हमें पीछ लेना है अब हमारे पालग वी स्वाप्ट हो चुकी है अब इसमेशे जितना पाने निकल सकता है उसको निकाल दीजिए और इस तरह से अलग कर लेंगे बाइडिंग के लिए तीन से चार चमश बेसन और थोड़ा सा नमक थोड़ा सा हलदी पाउडर और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है Sakrana में कम ही डालना है बस इस तरह से जब इसमें गोले से बन जाए इसे इस पैसे बना कर देखिए इस तरह से बन जाए बस जो मसाला पीस कर रखा था ना वही प्याज लैसुन वाला अब इसे हमें अच्छे से भून लेना है दो तिन मेंट तक अच्छे से भूनने दीजिएगा देखे जब इस तरह से यह हो जाए तब इसमें हम डालेंगे सुखी मसाले आधा चमज लालमिश पाउडर थोड़ासा ह पाउडर बना लीजिए और उसे डाल दीजिए अब जो पानी हमने रखा था ना पालक का वह पानी और थोड़ासा पानी मिलाकर इस तरह से हमें इस मसाले को पकने के लिए पाइन डालना है अब इसमें हम डालेंगे कुछ थोड़ी सी कसूरी मिथीका पाउडर अगर है तो डाली वरना इसकिप कर सकते हैं थोड़ासा गर्म मसाला डाल देंगे और इसमें हम थोड़ासा ओर पानी डालेंगे और इसे पकने के लिए ताकि हमर जो मसाले अच्छे से पके इसलिए हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी अब जो हम इसके पर चलनी रख देंगे और चलन देखिए 10 मिर्ट से भी कम समय लगा है और यह कितने अच्छे से फुल चुके है और देखिए कितने आसानी से निकल भी रहे है बस अब इसे हम निकाल लेंगे अब देखिए हमारी जो ग्रेवी है वो भी अच्छे से पक गई है जो पसाले पक गए है अब इसमें हमें आवश दिस्क में हम इसको डाल कर पाल्क के जो बड़िख बनाके रखे तղे उनको डाल डेंगे और फिर हम इसे में फोड़े साहरा में देंगे ऑडिको हुआ ग्रेवी कितनी मस्त आई है ना किसका कलोर कितना बड़ी आया है और ग्रेवी भी अच्छे से गाड़ी हो चुकी है अब यह हमारे सब्जी तैयार है तो चली फटाफट से सर्फ करते हैं वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक जरू कर दीजिए और चैनल पर नए है तो सब्स बेसिपी बना कर उसके फोटोश शेयर कर सकते हैं चले अब दूसरी रसीपी देख लेते हैं तो यह है अलू की रसीपी तो हमेंने उसके लिए लिए हैं दो बड़े से आलू तो यह मैं 2 ले रही हूँ आप अपने अशोतनों से कम ज़्यादा ले सकते हैं तो इस तरह से हम एक बरतन में इसे grate करना है, जो medium-size वाला ग्रेटर आता है उससे हमें grate करना है, तो देखे इस तरह से मैं इसे grate कर रही हूँ, इस तरह से हमें इसे चाहिए, यहनि ना एकदम पतले हो, ना एकदम मोटे हो, medium-size के, तो देखे मैंने इसे अच्छे से grate कर लिया है, अब इसको हम पानी से इस तरह से इसको पानी इसके जा अंदर रहता है उसे हम निचोड लेंगे अच्छे से कस कर हातों से हमें इसे पानी इसके अंदर का रिमूफ करना है तो इसके अंदर से हम पानी इस तरह से निकाल करके देखिए हमने इसे ले लिया है अब उसमें डालेंगे हम थोड का ध्यान रखेगा और इसमें हमें नमक बाद में डालना है अब ले लेंगे एक छोटी सी कटोरी या कोई भी बाउल ले लिजेए इसमें हम एक से लेड़ चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर एक चम्मच लालमिश पाउडर आधा चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच भ किचन किंग मसाले की जगा आप गरम मसाला एड़ कर सकते हैं, अब इसे पाइन डाल कर अच्छे से इसका पेश्ट बना लेंगे, आप चलिए गेस पर हमने चड़ा दी कड़ाई, उसमें डाल दिया थोड़ा सा ओईल, या सबजी के लिए आउशोता नुसर आप डाल सकते हैं इसमें डाल देंगे डाल चिनी का टुकड़ा, चार लोंग, चार से पार्च का लिमेज के दाने, थोड़ा सा हम डाल दिया है राई, और आप डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, इसको अच्छे चटकने देंगे, फिर हम डालेंगे इसके अंदर बेसन, तो एक चम्मच बे अच्छे से गाड़ी बने, इसलिए, क्योंकि हम इसके अंदर ना प्याज, टमाटर, लहसुं, कुछ भी इस्तिमाल नहीं कर रहे हैं, इसलिए, अब जो पेष्ट बना कर रहा था, हमें सुखे मसालों का, अब उसे एट कर देंगे, और इसे अच्छे से चलाते हुए भून डाल दिया है, अब इसे धकर छोड़ देंगे, हमने जो आलो का मिस्चर बना कर रहा था ना, उसमें हम डालेंगे थोड़ आसान नमा, और इसके भी हमें इस तरह से, कोई भी शेप में आप इसको इस तरह से बना दीजे, बहुत ही आसान है, और बहुत अच्छे से बन जात तो जैसले हमने पालक को पकाया था, कढ़ाई मसाले की ग्रेवी के साथ वैसे ही पका सकते हैं, या फिर मेरी तरह इस तरह से अलग से स्टीम करके भी आप पका सकते हैं, तो मोई ने भागोने में पानी चढ़ा दिया है और उसको मोई इस तरह से स्टीम करने के लिए रख है यह 5 मिट में ही हो जाते हैं देखिए आराम से हो चुके है अब इसे निकाल लेते हैं तब- तक हमारी ग्रेवी है वो भी अच्छे से पग गई है देख सकते है आप तो यह ज़्यादा समय नहीं लगता है गाईस एक पांच मिप में ही हमारा सारा काम हो जाता है तो देखिए अब जब इसमें यह सब हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला और आवशकता नुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे ग्रेवी के हिसाब से यतनी आप सबजी बना रहे हैं उस निटता उबालना है तो पटा-पट से इसे डाल देते हैं और उबाल लेते हैं आप कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको हमारे रेसिपिस कैसी लग रही है और पसंद आ रही है या नहीं अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजीगा और ज़दा ज़दा शेर कर दीजिए ताकि इस बढ़ती मेहंगाई में हर कोई आसानी से सबजिया बना सके बिना टमाटर बिना प्याज बिना लेसुन बिना द्रक की इतनी तेश्टी बनती है ना ये सबजी कि आप कहे नहीं सकेंगे कि आपने इसे बिना सबजियों की बिना टमाटर की बनाया तब आप हमें इसकी फोटो फेस्बूक और इंस्टागाम पर भी शेयर कीजिए ताकि हमें पता तो चले कि आपने बनाई की नहीं बनाई और इसमें त्वासा हरा जनिया ढाल दीजिए और इसे अच्छे से सर्फ कर लीजिए तो हो गई हमारी बिना टमाटर बिना प्याज व है चोले मसाला तो इसके लिए है मैंने इस तरह के चोले इने राद भर भीगो दिया था आप चार से पाच घंटे तो कि इने भीगो कर रख सकते हैं अब लेलेंगे एक मिसिकाज जार और इसमें लेलेंगे दो बड़े साइस के प्याज इन्हें मैंने इस तरह से मोटा मोट कट कर लिया है अब इसमें डालेंगे हम लेसुन तो लेसुन की मिना 15-20 का लिया लिया है और अध्रक को थोड़ा सा कट कर लिया है एक हरीमिस डाल देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया बस इसे अच्छे से पीस लीजिएगा हम इसका एक दम फाइन पेस्ट चाहिए एक दम मसाले तो जिसमें लिया है स्टार फूल है दाल चीनी है इलाइची लॉंग और काली मेच थोड़ा सा डाल लेंगे जीरा और थोड़ा सा करी पत्ते को मैंने इस तरह से हातों से तोड़ लिया है पारी पारी अब इसमें डाल देंगे हम पीसा हुआ मसाला और इसे अच्छे हल्दी पावडर एक सी देड़ चमच धनिया पावडर और अब इसमें डालेंगे हम यह कसुरी मिथी पावडर और इसे भी अच्छे से मिला देंगे अच्छे से इसको मिलाने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और अच्छे से इसे भून लेना है हमें तो थोड बेर चम्मज डाल रहे हूं गाइस बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें थोड़ा सा गरम मसारा डाल देंगे और लाश्ट में डालेंगे आमचुर पाउडर और यह है टोमेटो केचप तो आप चाहे तो इस तरह से एक चम्मज भरकर डाली या चोटे चम्मज से दो चम्म यह हमारी ग्रेवी थोड़ी सी गाड़ी हो जाएगे अच्छे से मिक्स कर देंगे मसालों के साथ और इसम डालेंगे हम गरम पानी तो मैंने गरम पानी का यूस किया है गाइस गरम पानी से यह अच्छे से जल्दी से उबल जाएंगे और टेस्ट भी बढ़ा अच्छा आत आप देख सकते हैं, थोड़ी ही देर में हमारी सबजी बन करके रेडी है, और ये अच्छे से कितने अच्छे से इसका कलर भी आया है, और गाड़ी भी है, टेक्चर भी अच्छा है, थोड़ा सा तड़का लगा लेंगे, इसमें हमने एक चमच घी गरम कर लिया है, थोड़ा अच्छे लगती है ज़रूर बनाईए कमेंट करके ज़रूर बताईए चलिए बनाते है नेक्स्ट रेसिपी हमारी फोर्थ रेसिपी यह है करेले करेली की सबजे बिना टमाटर की आप अमेजिंग है और वो भी कड़वा बिल्कुल नहीं लगेगा तो चलिए इस तरह से मैंन टुकड़े बना लिजिए अब प्यान में हमने मुंगफली को भूनना है तो आधा कप मुंगफली है तो इस तरह से भून लेंगे और फिर जब उक मुंगफली भून जाए उसके बाद लाश्ट बटा लेंगे हम दो चम्मस तील जब भून जाए चलिए इसे निकाल लेते है और अब इसमें लेंगे हम सुखा वाला ये नारियल है इसे में इस तरह के टुकड़े में कट कर लिया है इसे भी अच्छे से भून लेंगे और चलिए इसे भी निकाल लेते हैं अब लेंगे हम एक बड़े साइस का प्याज इसे कट कर लिया है और इसे भी हमें अच्छ तो चलिए इसे अभी अच्छा से भून लेंगे अब इसमें डालेंगे हम कुछ लहसुन की कलिए और थोड़ा सा अद रख बस एक मिर्ट तक भूनेंगे और इसे भी निकाल करके रख देंगे थंडा होने के लिए अब उसी पैन में हम ले लेंगे एक से देड़ गिलास पान लेंगे 5-10 मिट के लिए अब चोटा मिक्सी का जार लेंगे और उसमें मुझ खली और तील को हमें टीस लेना है अच्छा से फाइन पाउडर बनाना है इस तरह से इसे निकाल लेंगे अब उसी मिक्सी के जार में डालेंगे हम नारियल इसे भी अच्छा से पीस लेंगे औ इने हमें ज्यादा नहीं पकाना है 70 परसेंट या 80 परसेंट तक को किजिए बस अब इसे निकाल लेंगे अब ये जो पानी है फेग देना गाइस क्योंकि इसमें साला कड़े लेका कड़वापन आ चुका है चलिए अब कड़ाई में हमने तेल डाल दिया है उसमें लिलिया है फिर हम डालेंगे पिसा हुआ ये मसाला और इसे हमें अच्छे से चलाना है और इसे अच्छे से हमें भून लेना है गाइस जब यह अच्छे से बहुन जाए इस तरह से थोड़ा सो आइल छोर दें तब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले जैसे यह definitely यहादा चमश लाल मिश ग्रींज पाउडर घणैद्य पाउडरं झात क्षेंज नमक बस अच्छे सेमिक्स करदेंगे यां अच्छे से यह और बूर लीजिए फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे चलाएंगे और इसे ढख कर हमें 2-3 मिट तक रख देंगे जब ये कुछ देर बाद इस तरह से हो जाए अब इसमें हम डालेंगे ये है टोमेटो केचप एक चम्मच इसे खटा मिठा टेस्ट आता है और करेले का जो कड़वा पन है वो महसूस नहीं होता है इसलिए जरूर डालिएगा अगर है तो वरना स्किप भी कर सकते है चलिए इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी हमें कुछ देर ढख कर सिप एक मिनिट के लिए भुनना है अब देखिए ये इस तरह से अन्दर अबजाप हो जाए और करेलों में हमारे मसाले का स्वाद अच्छे से आ जाएँ bedrooms कर देंगे अब आपको जितना ग्रीवी चाहिए हुसी सफे पाणी डाल दिया है चलिए अच्छे मिक्स करते है इसे और इसे हमें धाक कर तोड़ी धेर के लिए दिए पकाना है आप लेकिन हाँ हमारे जो करे ले हैं वो पकने चाहिए इसलिए 10 मीट तक भी पका लीजिए वैसे तो पके हुए है ज़्या समय नहीं लगता है आप ग्रेवी को गाड़ा करने के लिए हमने जो मुझफली और तील को पीसके रखा था ना तो उसमें से मैंने 2 चमबर टाला है बस इसे डालने के बाद 1 मीट तक भुन लेंगे अच्छे से अब देखिए यह हो चुके है अब बस इसे फटाफट से सर्फ करते हैं और आप आपको मुझे बताना है कि आपको हमारी चारों रेसिपीस बिना टमाटर की कैसी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और हर रेसिपीस को ट्राय ज़रूर कीजिएगा अगर आपको यह चारों रेसिपीस पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए चैनल को सस्काइब कर दीजिए घंटी को प्रेस कर दीजिए और इंज्वाइ कीजिए बिना टमाटर की साचारों की चारों रेसिपीस तो चलिए फिर मिल मुलते हैं ऐसी ही आसान रेसिपी में अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई एंड टेक केर